तेईस नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को जन्मे Repalle Shiva Praveen Kumar भारतीय पुलिस सेवा के एक प्रतिष्ठित पूर्व अधिकारी हैं, जिन्होंने Telangana के शैक्षिक परिदृश्य पर एक अमिट छाप छोड़ी। उन्होंने Telangana Social Welfare Residential Educational Institutions Society TSWREIS और Telangana Tribal Welfare Residential Educational Institutions Society TREIS दोनों के सचिव के रूप में कार्य किया। Praveen ने Andhra Pradesh कृषि विश्वविद्यालय में पशु चिकित्सा विज्ञान में अपनी शैक्षणिक यात्रा शुरू की, जहां उन्हें प्रसिद्ध Professor T D J Nagabhushanam सहित सम्मानित प्रोफेसरों के मार्गदर्शन में सीखने का सौभाग्य मिला। वह उन्नीस सौ पंचानवे के प्रतिष्ठित भारतीय पुलिस सेवा बैच का हिस्सा थे। ज्ञान की उनकी प्यास ने उन्हें हार्वर्ड विश्वविद्यालय के प्रतिष्ठित Kennedy School से लोक प्रशासन में मास्टर डिग्री हासिल करने के लिए प्रेरित किया, जहां उन्हें एडवर्ड एस मेसन फेलोशिप से सम्मानित किया गया। टी एस डब्रेस और ट्रेस के सचिव के रूप में Praveen Kumar की विरासत लगभग एक दशक तक फैली है, जिसके दौरान उन्होंने हाशिए पर रहने वाले छात्रों के हितों की वकालत की। उनके दूरदर्शी नेतृत्व में ये आवासीय विद्यालय न केवल शैक्षणिक विकास बल्कि अपने छात्रों के समग्र विकास पर ध्यान केंद्रित करते हुए सफलता की कहानियों के गढ़ बन गए। उनके कार्यकाल को छात्रों के संपूर्ण व्यक्तित्व विकास को बढ़ावा देने, उनके भविष्य को गहन तरीकों से आकार देने की गहरी प्रतिबद्धता द्वारा चिह्नित किया गया था। Praveen Kumar के महत्वपूर्ण योगदानों में से एक समाज कल्याण आवासीय विद्यालयों में अग्रणी पी पाँच मॉडल की शुरुआत थी। इस नवोन्मेषी मॉडल ने कई अभूतपूर्व कार्यक्रमों को शामिल करके शिक्षा प्रणाली में क्रांति ला दी। इनमें E plus club, voice for girls और घुड़सवारी, फिल्म निर्माण, संगीत, नृत्य, जल खेल, पर्वतारोहण, इग्निटर, डब्ल्यू प्लस क्लब और इम्पैक्ट जैसी विविध गतिविधियां शामिल थीं। इन पहलों को बच्चों के समग्र विकास को बढ़ावा देने के लिए सावधानीपूर्वक डिजाइन किया गया था, जिसमें न केवल शैक्षणिक उत्कृष्टता बल्कि उनकी प्रतिभा और रुचियों पर भी जोर दिया गया था। उनके परिवर्तनकारी नेतृत्व के दौरान टी एस डब्रेस के छात्रों ने उल्लेखनीय उपलब्धियां हासिल कीं। दो उल्लेखनीय उपलब्धियां स्वेरो सैट एक और स्वेरो सैट दो के सफल प्रक्षेपण थे। स्वेरो सैट एक एक उपग्रह था जिसे विभिन्न ऊंचाइयों पर ब्रह्मांडीय विकिरण और ओजोन परत एकाग्रता का अध्ययन करने के लिए डिजाइन किया गया था, जो अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में स्कूल की शक्ति को प्रदर्शित करता था।
दूसरी ओर स्वेरोसैट दो एक प्रायोगिक पेलोड था जिसे विशेष रूप से मीथेन गैस और कार्बन मोनोक्साइड जैसे वायुमंडलीय प्रदूषकों का अध्ययन करने के लिए बनाया गया था। इसके अतिरिक्त इसने विकिरण और तापमान के स्तर को मापा, जिससे पर्यावरण विज्ञान और प्रौद्योगिकी में छात्रों की कौशल का प्रदर्शन हुआ। छात्रों के कल्याण के लिए Praveen Kumar का समर्पण पारंपरिक सीमाओं से परे था। ई प्लस क्लब और वॉयस फॉर गर्ल्स की स्थापना जैसी उनकी पहल ने छात्रों को अपनी रचनात्मकता और आत्मविश्वास का पोषण करते हुए खुद को अभिव्यक्त करने के लिए मंच प्रदान किया। घुड़सवारी, फिल्म निर्माण और जल क्रीड़ा जैसी विविध गतिविधियों के समावेश ने न केवल उनके शैक्षिक अनुभवों को समृद्ध किया बल्कि अनुशासन, टीम वर्क और लचीलेपन की भावना भी पैदा की। शिक्षा के क्षेत्र में Praveen Kumar के नेतृत्व ने नवाचार और अनुसंधान के महत्व पर जोर दिया। उनके मार्गदर्शन में TSWREIS और TREIS द्वारा की गई पहल ने शैक्षिक प्रगति में सबसे आगे रहने के लिए संस्थानों की प्रतिबद्धता को रेखांकित किया। स्वेरोसैट एक और स्वेरोसैट दो के सफल प्रक्षेपण ने वैज्ञानिक अन्वेषण और प्रयोग में छात्रों की क्षमता को उजागर किया, जिससे ये स्कूल अंतरिक्ष विज्ञान और पर्यावरण अध्ययन के क्षेत्र में अग्रणी बन गए। हालांकि 19 जुलाई 2021 को Praveen Kumar ने एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया जिसने कई लोगों को आश्चर्यचकित कर दिया। उन्होंने अपनी स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति की घोषणा की और TSWREIS और TREIS के सचिव के रूप में अपने सम्मानित पद से इस्तीफा दे दिया। उनके जाने से नवाचार, समर्पण और परिवर्तनकारी नेतृत्व वाले युग का अंत हो गया। हालांकि अपनी भूमिका से हटने के उनके फैसले ने एक शून्य पैदा कर दिया। Praveen Kumar की विरासत छात्रों, शिक्षकों और नीति निर्माताओं की पीढ़ियों को प्रेरित करती रही है। संक्षेप में, Telangana के शैक्षिक परिदृश्य को आकार देने में Repalle Shiva Praveen Kumar की उल्लेखनीय यात्रा उनके अटूट समर्पण और दूरदृष्टि के प्रमाण के रूप में खड़ी है। TSWREIS और TREIS के सचिव के रूप में उनके कार्यकाल ने न केवल अनगिनत छात्रों के जीवन को बदल दिया, बल्कि समग्र शिक्षा के अर्थ को भी फिर से परिभाषित किया। उनके अभिनव कार्यक्रम और पहल इन संस्थानों के गलियारों में गूंजते रहेंगे, जो आने वाले वर्षों में प्रेरणा के प्रतीक के रूप में काम करेंगे।